हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका the study with ASK में। दोस्तों आज का वीडियो काफी महत्वपूर्ण होने वाला है। आज के वीडियो में हम उत्तराखंड के बारे में बात करेंगे। उत्तराखंड जो कि हमारा एक पहाड़ी राज्य है, यहाँ पर अक्सर जो है लैंडस्लाइड की घटनाएं देखने को मिलती हैं। इससे पहले आपने जोशीमठ में ऐसी घटनाएं देखने को मिली, उसके बाद अब नैनीताल पर और कई स्थानों पर यह खतरा मंडरा रहा है। और वह कौन सी रिपोर्ट है जिसको सार्वजनिक करने के लिए हाई कोर्ट ने प्रशासन पर दबाव बनाया था, उसके बाद वह रिपोर्ट सार्वजनिक की गई। इन सब घटनाओं पर हम बात करेंगे। और यह जो हमारा पहाड़ी राज्य उत्तराखंड है, या अगर हम भूकंप की दृष्टि से देखें तो यह सीस्मिक जोन 5 के अंतर्गत रखा गया है। अब यह सीस्मिक जोन 5 क्या है वह आगे हम आपको बताएंगे। इसी वीडियो में हम आपको सैटेलाइट के माध्यम से उत्तराखंड के उन स्थानों को दिखाएंगे जहां पर आप देखेंगे कि यहां पर जो अवैध निर्माण होता है वही लैंडस्लाइड का मुख्य कारण तो नहीं है। जैसा कि पहले हम न्यूज देख लेते हैं, उसके बाद हम आगे इन सब मुद्दों पर बात करते हैं। तो यहाँ पर जो न्यूज की कटिंग है वह आपके सामने है। यहाँ पर देख लीजिए, दिया गया है 2 storey building collapse after landslide. तो लैंडस्लाइड के माध्यम से यहाँ पर उत्तराखंड के नैनीताल में यहाँ पर आप बिल्डिंग को देख रहे हैं कोलैप्स होते हुए, और जो लोकल है वह क्लेम करते हैं कि यह अवैध जो निर्माण कार्य है उसी की वजह से यहाँ पर लैंडस्लाइड की घटनाएं बढ़ रही हैं। आगे और न्यूज की कटिंग आप पहले देख लीजिए। यहाँ पर आप देख लीजिए जो सिस्मिक एक्टिविटीज यानी कि जो भूकंपी घटनाएं हैं वह लो कंस्ट्रक्शन की वजह से होती हैं और पॉपुलेशन का जो प्रेशर है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं या among other cause for sinking Joshimath. Joshimath में भी आप देख चुके हैं ऐसी घटनाएं जो रिपोर्ट में दावा किया गया है। आगे आप देखिए, यहाँ पर आप पहले भी देख लिए हाई मैग्नीट्यूड का जो अर्थक्वेक है वह जोशीमठ में आ चुका है। उसके बाद यहाँ पर 700 पेज की रिपोर्ट जो है वह साझा की गई थी और नए कंस्ट्रक्शन को रोक दिया गया था। यहाँ पर एक मुद्दा और था कि जो यह हाइडल प्रोजेक्ट है एनटीपीसी के द्वारा जोशीमठ में लगाया जा रहा था, उसको यह मुद्दा बनाया गया था कि कहीं यह हाइडल प्रोजेक्ट की वजह से तो तबाही नहीं आ रही, लेकिन उसके बाद एनटीपीसी को क्लीन चिट मिल गया था कि ऐसी घटनाएं हाइडल प्रोजेक्ट की वजह से नहीं हो रही हैं। इन सब के बारे में आपको पहले से भी पता है। उसके बाद आप देख रहे हैं यह जो लैंडस्लाइड का खतरा है, इसको देखते हुए प्रशासन ने चाटनलाल क्षेत्र में 24 घरों पर यह लाल निशान क्रॉस का बना दिए हैं, जिससे लोगों को मकान खाली करवा दिया गया है। लेकिन अचानक जो ऐसी कार्यवाही की जा रही है इससे लोगों में गुस्सा भी है। कल तक जो अपने घरों में रह रहे लोग थे वे कुछ ही घंटों में आपदा प्रभावित क्षेत्र में आ गए। उनका आरोप है कि प्रशासन जो है या सुरक्षा कार्यों के बजाय लोगों के घर तोड़ने की योजना बना रहा है, इसीलिए कई घरों को जबरदस्ती खतरे की जद में डाल दिया जाता है।
आप यहाँ पर देखेंगे भूस्खलन जो प्रभावित क्षेत्र है, इनमें दशकों से कई परिवारों को ऐसा दंश झेलना पड़ जाता है। यहाँ पर आपके सामने हमारे भारत का मैप है और यहाँ पर हमारा ये जो पहाड़ी राज्य है उत्तराखंड, जो कि कभी उत्तर प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था, इसको उत्तर प्रदेश से अलग किया गया, एक नया राज्य बनाया गया, क्योंकि ये सभी जो स्टेट यहाँ पर जितने भी जिले थे वे सभी पहाड़ी जिलों में आते थे, इसलिए इसका विकास करने के लिए इसको एक अलग राज्य बना दिया गया। ये सब घटनाएं आप पहले से भी जानते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं यह जो उत्तराखंड का जोशीमठ स्थान है, इस पर पहले भी लैंडस्लाइड की घटनाएं आपको सालों से देखने को मिल रही हैं। इसके बाद ऐसी घटनाएं अब नैनीताल में देखने को मिल रही हैं। यहाँ पर पहले हम जो भूकंपीय क्षेत्र है उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं यह जो हमारा यह उत्तराखंड है, यहाँ पर आप पूरा रेड देख रहे हैं, यह जोन 5 के अंतर्गत आता है और हमारा यह नॉर्थ ईस्ट का पूरा क्षेत्र जोन 5 में आता है। यहाँ पर आप देखेंगे हिमाचल पर भी, हिमाचल प्रदेश जो है वह भी हमारा पहाड़ी राज्य है, तो यहाँ पर भी जोन 5 में रखा गया हो। और आप यहाँ पर जाएंगे पश्चिम में, तो यहाँ पर जो हमारा गुजरात का कच्छ का रण है, यह क्षेत्र भी जोन 5 के अंतर्गत आता है। और बिहार का वह क्षेत्र जो नेपाल से सटा हुआ है, तो इसके भी कुछ क्षेत्र जोन 5 के अंतर्गत रखे गए। तो यहाँ पर आपको अभी हमको भूकंप के बारे में जानकारी नहीं लेना है, जो आपदा चल रही उसके बारे में देखना है। तो यहाँ पर देख लीजिए जो स्क्वायर मीटर में क्षेत्र दिया गया है, तो यहाँ पर आप पहले भी देख रहे हैं। यहाँ देख लीजिए दीवारों में क्रैक जो है या ऐसे ही जोशीमठ में भी देखने को मिल रही थी और अब ऐसी घटनाएं नैनीताल में भी देखने को मिल रही हैं। तो यहाँ पर इन सब रिपोर्ट को आप देख लिए हैं। अब हम आपको सैटेलाइट के माध्यम से उस स्थान पर लेके चलते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो पृथ्वी है वह आ चुका है। अब हम यहाँ पर आपको भारत के मैप पर लेके चलते हैं। भारत के मैप में आप यहाँ पर देख रहे हैं, नेट थोड़ा स्लो है तो आप थोड़ा धैर्य बना के इस वीडियो को देखिएगा। यहाँ पर आपको उत्तराखंड अब दिख रहा होगा। यहाँ पर हम उत्तराखंड अब पहुंच चुके हैं। देखिए यहाँ पर उत्तराखंड आ गया है। यहाँ पर आपको कई स्थान दिख रहे होंगे। यहाँ पर आपको गंगोत्री का क्षेत्र दिख रहा होगा। चलिए नेट थोड़ा स्लो है तो थोड़ा आप धैर्यपूर्वक इसको देखिएगा। हम अभी यहाँ पर आपको पहले जोशीमठ स्थान पे लेके चलते हैं। यहाँ पर जोशीमठ जो है देखिए यहाँ पर पूरा आपको पहाड़ी क्षेत्र दिख रहा होगा। यह हमारा जो है यह जोशीमठ का क्षेत्र है। यहाँ पर देखिए जोशीमठ पे हम क्लिक कर रहे हैं, उसके बाद आपको यहाँ पर अच्छे से दिखाई देगा। देखिए यही है हमारा जोशीमठ, जहाँ पर ऐसी घटनाएं देख रहे हैं आप। यह पूरा जो जोशीमठ है यह पहाड़ियों पर बसा हुआ है। अभी सैटेलाइट में आपको पूरा चित्र जो है वह क्लियर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर कैसे कैसे निर्माण कार्य पहाड़ों पर किए गए हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर आपको बीच बीच में जो फॉल्ट दिख रहे हैं, या जब हिमालय पर्वत का निर्माण हो रहा था तो कई सदियों में निर्माण हुआ है। तो आप यहाँ पर देख लीजिए, बीच से जो नदी बह रही है वह नदी भी आपको दिख रही है, अलकनंदा नदी यहाँ पर आपको बीच में दिख रही होगी। इसके बाद यहाँ पर जो रोड लाइन है वह भी दिख रही होगी सैटेलाइट में। तो अब हम आपको पहले नैनीताल लेके चलते हैं। तो नैनीताल चलिए नैनीताल पे हम अब पहुंच रहे हैं। नैनीताल का जो क्षेत्र है वह अब आपके सामने विजिबल हो रहा है। यहाँ पर देखिए, यह नैनीताल लेक जो है बीच में काफी पर्यटकों के लिए काफी सुगम माना जाता है, इसलिए यहाँ पर और भी निर्माण कार्य पर्यटकों को बढ़ावा देने के लिए किए जाते हैं। तो नैनीताल लेक आपके सामने है। चलिए हम और भी स्थान नैनीताल में दिखाते हैं। देखिए यहाँ पर निर्माण कार्य जो है पहाड़ों पर कैसे कैसे किए गए हैं। यहाँ पर आप सैटेलाइट के माध्यम से काफी अच्छे से देख रहे होंगे। देखिए यहाँ पर यह स्थान जो है नैनी लेक के आसपास का क्षेत्र आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर जानते हैं जो हमारा यह जीपीएस है सैटेलाइट उतना अच्छे से काम नहीं करता भारत में, नहीं तो अभी आपको यहाँ पर और भी क्लियरिटी दिखाई देता। तभी आपको इस वीडियो में काफी चीजें देखने को अच्छे से मिल रही होंगी। यहाँ पर आप देख रहे हैं कैसे कैसे यह नैनीताल में निर्माण पहाड़ों पर किए गए हैं। आप जानते हैं पहाड़ी क्षेत्र काफी अच्छे होते हैं, तो यहाँ पर निर्माण कार्य जो है किए गए हैं, यहाँ पर आपने देख लिया होगा। चलिए अब हम आपको लेके चलते हैं अपने अलग अगले पेज पर। यहाँ पर आपने इन सबको देख लिया। अब हम इसके बारे में जो बातें हैं वह आपसे शेयर करना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आपने देखा Joshimath residents accuse government of offering insufficient compensation. तो यह जो जोशीमठ के लोग हैं उन्होंने गवर्नमेंट के द्वारा जो कंपेंसेशन दिया जा रहा था वह इनसफिशियंट बताया है। अभी हम उनकी मांगों को आपको बताएंगे कि उनकी मांग क्या है। यहाँ पर आप देख रहे हैं 100 दिन से यहाँ पर लोकल के द्वारा जो जोशीमठ क्राइसिस है उस पर प्रोटेस्ट भी किया जा रहा था। यह भी हम आपको यहाँ पर देखते हैं। पहले हम जोशीमठ के जो प्रभावित लोग हैं उनकी मांग क्या है वह देख लेते हैं। तो जो हमारा संपूर्ण जोशीमठ को आपदा प्रभावित घोषित करते हुए जो प्रभावित वर्ग हैं उनको नुकसान की भरपाई करना या जोशीमठ के प्रभावितों की मांग है, जिसमें आप दूध व्यवसायी, दैनिक मजदूर, पर्यटन पर निर्भर लोग, व्यवसायी एवं जो कृषक हैं उनको नुकसान की पूरी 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 भरपाई की जाए। जोशीमठ की जो आपदा के संदर्भ में देश की शीर्ष 8 संस्थाओं में सर्वेक्षण अध्ययन किया गया है, उनके अध्ययन की रिपोर्ट को सार्वजनिक किया जाए, जिससे लोगों में व्याप्त तमाम तमाम जो आकांक्षा हैं वह उनको समाधान किया जा सके। जोशीमठ में बहुत ही बेनामी भूमि पर लोग काबिज हुए हैं, जिससे इस आपदा काल में लोगों के सामने भूमिहीन होने का बड़ा संकट खड़ा हो गया है। अतः जो स्थानीय स्तर पर भू बंदोबस्ती करके लोगों के खातों में वह भूमि दर्ज की जाए। स्थानीय निवासियों की सेना को जो गई भूमि है उसका भुगतान करवाया जाए, जिससे इस आपदा काल में लोगों को आर्थिक सहायता दी जा सके। सरकार की ओर से जो मुआवजा घोषित किया गया उस नीति में होम स्टे को व्यावसायिक श्रेणी से हटाया जाए। बेघर हुए जो प्रभावित अस्थायी विस्थापन पुनर्वास की व्यवस्था है उसके जब तक वैकल्पिक व्यवस्था ना हो जाए तब तक कम से कम साल भर तक उनको अस्थायी आवास दिया जाए। तपोवन विष्णुगढ़ जो जल विद्युत परियोजना है उसकी निर्मात्री एनटीपीसी कंपनी के साथ हुए 2010 के समझौते को लागू किया जाए। तो तपोवन का जो यह परियोजना है और यह हेलंग मारवाड़ी बाईपास पर अस्थायी रोक लगनी चाहिए। और इन सब मुद्दों को आप पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं यह 2010 में जो एनटीपीसी के द्वारा यह निर्माण कार्य के लिए कार्य किया जा रहा था उसकी जो रिपोर्ट थी वह भी सार्वजनिक करने की मांग की गई थी। और जब यहाँ पर देखिए और भी रिपोर्ट हैं, इन सबको आप देख सकते हैं। तो Joshimath continues to sink as the government ploughs ahead with giant project. तो लोगों का कहना था कि यह जो प्रोजेक्ट है इसी की वजह से जोशीमठ का यह हाल हुआ है। इन सब के बारे में हम पहले भी आप बता चुके हैं, आप जान रहे हैं। अभी हमने आपको सैटेलाइट में नैनीताल को दिखाया। यह जो खूबसूरत पहाड़ी शहर नैनीताल बसा हुआ है, यहाँ की जमीन भी अब धंसने लगी है। यहाँ पर यह जो आलमा पहाड़ी है, आलमा पहाड़ी दरकने से 4 घर जमींदोज हो गए हैं। और इसके बाद जो नैनीताल प्रशासन है वह आलमा पहाड़ी पर बसे और 250 घरों को खाली करवाना शुरू कर दिया है। यहाँ पर ऐसा देखा जा रहा है कि यह आलमा सबसे संवेदनशील पहाड़ी है और उन घरों पर लाल निशान भी लगा दिए गए हैं। यहाँ बसे 10,000 परिवारों पर अभी भी खतरा मंडरा रहा है। और जो भूगर्भ वैज्ञानिक हैं सीसी पंत, उनके अनुसार अगर देखें तो नैनीताल की भौगोलिक संरचना अन्य पहाड़ी शहरों से अलग है। इसके बीचों बीच से गुजरने वाले जो नैनीताल फॉल्ट हैं उसके साथ ही Korea fault, Pines fault, Esdale fault, इन सभी को अन्य छोटे छोटे फॉल्ट शहर को बेहद संवेदनशील बना देते हैं।
अभी हमने आपको दिखाया था कि कैसे कैसे वहां पर फॉल्ट दिख रहे थे। तो यहाँ पर आप इस खूबसूरत दृश्य को अभी हमने आपको सैटेलाइट के माध्यम से दिखाया था। यहाँ पर आप नैनीताल का जो लेक है वह देख रहे हैं, इसको अभी हमने आपको सैटेलाइट के माध्यम से दिखाया भी था। चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ पर जो लैंडस्लाइड का खतरा है उसको देखते हुए आप देख रहे हैं, इन सब स्थानों को अभी हम आपको दिखा चुके हैं। चलिए अभी आप यहाँ पर देख रहे हैं not just Joshimath, यह केवल जोशीमठ की जो जोशीमठ है उसी की घटना नहीं है, नैनीताल और अन्य दो अभी उत्तराखंड के जो शहर हैं उन पर भी ऐसी घटनाएं जो है हो सकती हैं, या जियोलॉजिस्ट जो है उनके द्वारा यह वार्निंग दी गई है। यहाँ पर आप देख रहे हैं 33 साल से इस पहाड़ी पर अवैध निर्माण का कार्य चल रहा है और नैनीताल जो जिला प्रशासन प्राधिकरण है उनका कहना है कि पहाड़ी पर 1989 से लेकर के 2022 तक बहुत ज्यादा अवैध निर्माण हुए हैं। विभाग के अधिकारी पंकज उपाध्याय ने कहा है कि हम अब सख्ती कर रहे हैं, जो लोग खाली जो घर हैं वह खाली अगर नहीं करेंगे तो हम वहां पर ताले डाल देंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं या जो लैंडस्लाइड की घटना है, जब पानी को निकलने का स्थान नहीं मिलेगा तो कहीं ना कहीं से बरसात का पानी निकलेगा, तो वह पहाड़ों पर बसे हुए जो घर हैं उनके घर के नीचे से जो है पानी निकलने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से आप जानते हैं पानी जहां से भी निकलेगा मिट्टी को काट करके ले जाएगा और इसी से लैंडस्लाइड की घटनाएं और भी बढ़ जाती हैं। चलिए आगे देखते हैं। ऐसी घटनाएं आपको जोशीमठ में देखने को मिल चुकी हैं। आप देखिए घरों में पड़ा हुआ दरार है, कहीं कहीं पर या हॉस्पिटल में सड़कों पर ऐसी दरार आपको देखने को मिल गई होंगी। यह पिछले वर्ष की घटना है। अभी देखिए यहाँ पर दीवारों में भी ऐसे क्रैक आ रहे थे। यहाँ पर देख लीजिए, या जो अनूप नौटियाल है इनके द्वारा यह ट्वीट किया गया था कि जो यह रिपोर्ट इनके द्वारा इकट्ठा किया गया था इसको सार्वजनिक करने के लिए इन्होंने हाई कोर्ट के द्वारा यह मांग की थी। यह जो 718 पेज की रिपोर्ट थी जोशीमठ के मामले में वह इन सब संस्थानों के द्वारा अब जारी कर दी गई है या पब्लिक हो चुकी है, तो इसको आप वहां से देख सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर इनको लिंक भी उपलब्ध करवाया गया है। अभी हमने आपको बताया जो यह उत्तराखंड का क्षेत्र है यह भूकंपीय क्षेत्रों में आता है, यहाँ पर जो है कंस्ट्रक्शन काफी अवैध हो रहा है, तो इसी वजह से यहाँ पर निर्माण कार्य अवैध कार्यों की वजह से लैंडस्लाइड और अधिक हो रहा है। तो जोशीमठ के भूधसाव मामले में अब तक जो वैज्ञानिकों के द्वारा अध्ययन किया गया था तो उसकी रिपोर्ट्स को उत्तराखंड की सरकार ने नैनीताल के हाई कोर्ट के आदेश के बाद ही सार्वजनिक कर दिया, जिसमें अलग अलग संस्थानों के द्वारा वैज्ञानिकों की रिपोर्ट में जो भूधसाव की घटना है वह उसमें कई कारण बताए गए थे। यह सब हमने आपको बता दिया कि वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है।
और वहां से आप अपने स्तर पर पढ़ भी सकते हैं। अगर हम जोशीमठ के रिपोर्ट के बारे में क्या कहा गया है तो उसको देखें तो 8 संस्थानों के जो वैज्ञानिक हैं उनकी रिपोर्ट में बताया गया है कि जमीन में पानी के रिसाव के कारण कई कारण ऐसे सामने आए हैं जिससे चट्टानों के खिसकने में पानी का रिसाव, ड्रेनेज के पानी से टकराव, अलकनंदा नदी में आने वाले पानी से मिट्टी का कटाव और निर्माण कार्य भी वजह बताया गया है। इसके बाद जोशीमठ जो स्थान है यहाँ पर नए कंस्ट्रक्शन के लिए मना कर दिया गया है। यह सेंट्रल इंस्टीट्यूट की बात है। यहाँ पर निर्माण कार्य पर जो रोक लगाई गई है उसके बाद वैज्ञानिकों की रिपोर्ट को पीडब्ल्यूडी और अन्य विभागों को भी साझा कर दिया गया है, जिसको देखते हुए आगे की रणनीति बनाई जाएगी। सरकार ने वैज्ञानिक संस्थानों और एनडीएमए को जोशीमठ के निचले हिस्सों में निकल रहे पानी के कारणों को जानने की जिम्मेदारी सौंपी थी। कोर्ट की सख्ती के बाद यह रिपोर्ट जो है सरकार को सौंप दी गई थी, लेकिन सरकार ने इसे सार्वजनिक नहीं किया था, लेकिन अब इसको कोर्ट के दबाव के बाद वह सार्वजनिक कर दिया है। आप जानते हैं जो जोशीमठ बचाओ संघर्ष समिति है उन्होंने भी सवाल उठाए थे। उनकी तरफ से यह बताया गया था कि उत्तराखंड राज्य आपदा की तरफ से रिपोर्ट को सार्वजनिक करते हुए वेबसाइट पर अब अपलोड कर दिया गया है। तो जोशीमठ बचाओ संघर्ष समिति ने वैज्ञानिकों की ओर से जो सौंपी गई रिपोर्ट है उसको सार्वजनिक करने पर यह कहते हुए सवाल खड़ा किया कि समिति द्वारा पिछले 6 महीने से यह रिपोर्ट सार्वजनिक करने की मांग की जा रही थी, तब तो नहीं किया गया और सरकार ने आश्वासन भी दिया था, लेकिन जब तक हाईकोर्ट ने दबाव नहीं बनाया तब तक वह रिपोर्ट सार्वजनिक नहीं किया गया। तो आपने अभी एनटीपीसी के मुद्दे को भी देख लिया। तो आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा? जाहिर सी बात है इसको देखकर आपको कुछ न कुछ जानकारियां और मिली होंगी। तो धन्यवाद आज के इस वीडियो के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।